सुप्रभात बच्चों, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। आपको यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आपको उन प्रश्नों को पढ़ के नीचे उनके सही विकल्प पर के आगे सही का निशान लगाना है। जैसे पढ़ते हैं प्रश्न संख्या एक। जिन शब्दों के अर्थ समान होते हैं उन्हें कहते हैं। विकल्प है विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द या संयुक्त शब्द। और इसका सही विकल्प होगा ब, पर्यायवाची शब्द। माता का पर्यायवाची शब्द है माँ, धरती, भूमि। और इसका सही विकल्प होगा माँ। हवा का समानार्थी शब्द है मेघ, जलज, वायु। और इसका सही विकल्प होगा वायु। दूसरा चित्र देखिए, दूसरा प्रश्न देखिए, ख। चित्र देखकर पर्यायवाची शब्द लिखिए। यहाँ आपको कुछ चित्र दिए गए हैं और आपको उन चित्रों को देखकर उनके पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। जैसे पहला चित्र है राजा का और उसका पर्यायवाची होगा नरेश। दूसरा चित्र है सूर्य का और इसका पर्यायवाची होगा सूरज। तीसरा चित्र है पुस्तक का और इसका पर्यायवाची होगा किताब। चौथा चित्र है आग का और इसका पर्यायवाची होगा अग्नि। आइए बच्चों, अब प्रश्न ग देखते हैं। गलत पर्यायवाची शब्द पर गोला कीजिए। तो यहाँ पर आपको कुछ पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं और कुछ पर्यायवाची शब्द तो सही है और कुछ पर्यायवाची शब्द गलत है। आपको दिए गए विकल्पों में से गलत पर्यायवाची शब्द के आगे गोला लगाना है। जैसे पहला जो शब्द है पेड़ और इसके पर्यायवाची दिए गए हैं तट, वट और वृक्ष। तो इसका गलत पर्यायवाची क्या होगा? तट, क्योंकि वट भी इसका पर्यायवाची है और वृक्ष भी इसका पर्यायवाची है। अगला देखते हैं, अगला शब्द क्या है? पानी। और इसके विकल्प क्या दिए गए हैं? नीर, खीर, जल। तो जो गलत विकल्प है यानी जो गलत शब्द है वो है खीर, क्योंकि नीर और जल दोनों ही पानी के पर्यायवाची है। अगला शब्द है रात और इसके पर्यायवाची शब्द है रात्रि, निशा, दिशा। तो गलत शब्द कौन सा है? दिशा, क्योंकि रात्रि और निशा दोनों रात के पर्यायवाची है। अगला शब्द देखिए, अगला शब्द कौन सा है? हवा। और इसके शब्द क्या दिए गए हैं? पवन, आयु, वायु।
पवन, आयु, वायु। तो गलत शब्द कौन सा है? आयु, क्योंकि पवन और वायु दोनों ही हवा के पर्यायवाची है। अगला है बगीचा और इसके पर्यायवाची शब्द है उपवन, बाग, जाग। तो इसमें गलत शब्द कौन सा है? जाग, क्योंकि उपवन और बाग दोनों बगीचा के पर्यायवाची है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न घ, निम्नलिखित पर्यायवाची शब्दों का मिलान कीजिए। आपको उधर कुछ शब्द दिए गए हैं और दूसरी उसके दूसरी ही तरफ आपको उसके पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं। तो जो शब्द है वह है बादल, पहाड़, घर, धरती, मित्र। और जो उसके पर्यायवाची शब्द दिए गए हैं वह है पर्वत, भूमि, दोस्त, मेघ, ग्रह। तो बादल का पर्यायवाची शब्द क्या है? मेघ। तो हम इस बादल का मेघ से मिलान करेंगे। पहाड़ का पर्यायवाची शब्द क्या है? पर्वत। तो हम पहाड़ का पर्वत से मिलान करेंगे। घर का पर्यायवाची शब्द क्या है? ग्रह। तो हम घर का ग्रह से मिलान करेंगे। धरती का पर्यायवाची शब्द क्या है? भूमि। तो हम धरती का भूमि से मिलान करेंगे। मित्र, मित्र का पर्यायवाची शब्द क्या है? दोस्त। तो हम मित्र का दोस्त से मिलान करेंगे। तो बच्चों, इस तरह हमने ये कार्य पूर्ण किया। आपको भी ये कार्य अपनी पुस्तक में करना है और यदि आपके पास पुस्तक ना हो तो आप ये कार्य अपनी कॉपी में भी कर सकते हैं। धन्यवाद।